hello friends, aaj ki video mein जानेंगे मध्य प्रदेश की स्वतंत्रता संग्राम के मुख्य सेनानियों में रानी अवंतीबाई और रानी लक्ष्मीबाई से जुड़े महत्वपूर्ण तथ्यों के लिए, जो मध्य प्रदेश की प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले जानते हैं वीरांगना रानी अवंतीबाई से जुड़े महत्वपूर्ण तथ्यों के लिए। वीरांगना अवंतीबाई का जन्म 16 अगस्त 1831 को मध्य प्रदेश के सिवनी जिले के मनकेड़ी गांव में हुआ था। इनके पिता का नाम राव जुझार सिंह लोधी था। मंडला जिले के वीर सेनानियों में रामगढ़ की रानी देश की महानतम वीरांगनाओं में स्थान प्राप्त हैं। सन अठारह सौ उनचास में उनका विवाह शिवरात्रि के दिन मंडला जिले के रामगढ़ रियासत के राजकुमार विक्रमजीत सिंह के साथ हुआ था। सन 1850 में रामगढ़ के राजा लक्ष्मण सिंह की मृत्यु के पश्चात उनके एकमात्र पुत्र विक्रमजीत सिंह के मानसिक रूप से अस्वस्थ होने के कारण उसे अयोग्य करार देते हुए ब्रिटिश सरकार ने शासन अपने हाथों में ले लिया था। अतएव अंग्रेज सरकार ने शासन प्रबंधन अपने हाथ में ले लिया और वहां के तहसीलदार नियुक्त कर दिया तथा राजा और परिवार के भरण पोषण के लिए वार्षिक प्रति बांध वार्षिक प्रति बांध दी थी। यह व्यवहार अत्यंत धांधलीपूर्ण था, क्योंकि रानी राजा लक्ष्मण सिंह की जो पत्नी थी रामगढ़ में एक अत्यंत योग्य और विज्ञ महिला थी, जो यदि अपने पति के नाम पर नहीं तो अपने पुत्र के नाम पर राज्य का प्रबंध कर सकती थी। उसका सारा विरोध व्यर्थ गया, क्योंकि उस समय राज्य हड़पने की फिरंगी नीति चरम सीमा पर थी। परंतु रानी ने सोचा कि अन्याय को सहन करने के स्थान पर शस्त्र ग्रहण करके अंग्रेजों का विरोध क्यों ना किया जाए। तो रानी सैनिकों का शस्त्र धारण कर हाथ में तलवार लेकर स्वयं अपने सैनिकों का रण क्षेत्र में नेतृत्व करती थी और पड़ोस के अनेक जमींदारों ने उसे सहायता देने का वचन दिया। अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम में रामगढ़ रियासत, जो कि मंडला डिंडोरी क्षेत्र की रानी अवंतीबाई ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। अठारह सौ तिरपन में अंग्रेज सरकार ने विक्रमजीत सिंह को विक्षिप्त और उनके दोनों पुत्रों को आवश्यक <clears throat> अवयस्क घोषित कर कोर्ट ऑफ वार्डर्स के द्वारा रामगढ़ का प्रशासन शेख मोहम्मद और मोहम्मद अब्दुल्ला को सौंप दिया था। लेकिन रानी ने इन दोनों इन दोनों सरब राहकारों को राज्य से बाहर निकाल दिया और 1855 में विक्रमजीत सिंह की मृत्यु हो गई। इसके बाद रामगढ़ का प्रशासन आवश्यक पुत्रों की संरक्षिका के रूप में रानी के हाथ में आ गया। खैरी का युद्ध 23 नवंबर अठारह में हुआ और अंग्रेज अफसर बार्डिंगट बार्डिंगटन द्वारा पूरा जोर लगाने पर विद्रोहियों को रोकने में असफल रहा और मंडला सहित पूरा रामगढ़ राज्य स्वतंत्र हो गया। देवहारगढ़ देवहारगढ़ का युद्ध 18 से 20 मार्च अठारह लेकिन परिवर्तित घटनाक्रम में अंग्रेजों का वर्चस्व फिर से बढ़ने लगा और 15 जनवरी अठारह को घुघरी पर अंग्रेजों का नियंत्रण हो गया और मार्च अठारह में रामगढ़ भी घिर गया और किले की दीवारें एक एक करके ध्वस्त होती रहीं। अतः रानी अंग्रेजों का घेरा तोड़कर जंगल में प्रवेश कर गईं, लेकिन रामगढ़ पर अधिकार करके अंग्रेजों ने रानी को भी देवहारगढ़ में घेर लिया और कई दिनों तक युद्ध चलता रहा। और 20 मार्च अठारह को बुरी तरह से घायल होने के बाद रानी ने आत्म सम्मान की रक्षा के लिए अपनी अंगरक्षिका गिरधारी बाई की कटार अपने सीने में भोंककर अपनी जीवन लीला समाप्त कर ली थी। अब जानते हैं रानी लक्ष्मीबाई से जुड़े महत्वपूर्ण तथ्यों के लिए। तो अठारह के विद्रोह की महान क्रांति सॉरी महान स्वतंत्रता सेनानी रानी लक्ष्मीबाई का जन्म 19 नवंबर 1835 ईस्वी में वाराणसी में हुआ था। उनके पिता मरणो मरोपंत तावे मरो सॉरी मोरो पंत तावे और माता भागीरथी थी। वर्ष 2013 में उनकी स्मृति में मध्य प्रदेश सरकार ने वीरांगना लक्ष्मीबाई राष्ट्रीय सम्मान स्थापित किया है। रानी लक्ष्मीबाई का वास्तविक नाम मणिकर्णिका था, किंतु प्यार से उन्हें मनु कहते थे। बाजीराव भी मनु से ही बहुत प्यार करते थे तथा उसे छबीली कहकर पुकारते थे। उस समय बाजीराव के महल में उनके दत्तक पुत्र नाना साहब एवं उनके मित्र तात्या टोपे का पालन पोषण हो रहा था। अतः मनु का बचपन नाना साहेब और तात्या टोपे के साथ ही बीता। इस कारण मनु ने घोड़ों की सवारी, तैरना तथा अस्त्र शस्त्र का प्रयोग करना सीख लिया। बाजीराव ने मनु का विवाह झांसी के महाराज गंगाधर से करने का प्रयास किया और महाराज गंगाधर की पहली पत्नी की मृत्यु हो चुकी थी। इस प्रकार बाजीराव द्वारा मनु का विवाह गंगाधर महाराज से कर दिया गया एवं मनु रानी लक्ष्मीबाई कहलाने लगी। विवाह के उपरांत मनु को एक पुत्र की प्राप्ति हुई, लेकिन वह अल्पायु में ही चल बसा। तब गंगाधर राव ने एक बालक को गोद लिया और उस उसे दामोदर राव नाम दिया। अगले ही दिन गंगाधर राव की मृत्यु भी हो गई। महाराज गंगाधर की मृत्यु के पश्चात गवर्नर जनरल लॉर्ड डलहौजी ने दामोदर लक्ष्मीबाई के दत्तक पुत्र को गंगाधर का उत्तराधिकारी मानने से इनकार कर दिया तथा 7 मार्च अठारह सौ सत्तावन ईसा को झांसी को अंग्रेजी राज्य का अंग घोषित कर दिया तथा महारानी लक्ष्मीबाई के लिए पाँच हजार रुपये वार्षिक पेंशन निर्धारित कर दी। झांसी पर अधिकार करने के अतिरिक्त अंग्रेजों ने रानी लक्ष्मीबाई के समक्ष अनेक समस्याएं भी खड़ी कर दी। अतः झांसी की सेना में असंतोष उत्पन्न हो गया और 7 जून अठारह सौ सत्तावन का झांसी में विद्रोह हो गया और अंग्रेजों को क्रांतिकारियों के सामने झुकना पड़ा। अतः लक्ष्मीबाई ने झांसी पर पुनः अधिकार कर लिया। किले पर एक बार फिर से झांसी राज का ध्वज झांसी राज्य का ध्वज फहरा दिया गया और जून अठारह सौ सत्तावन से मार्च अठारह सौ अट्ठावन की दस माह की अवधि में उन्होंने झांसी का प्रशासन बहुत कुशलतापूर्वक चलाया। मार्च अठारह सौ अट्ठावन में अंग्रेजी सेनापति जनरल ह्यूरोज झांसी के समीप पहुंचा व रानी लक्ष्मीबाई को आत्मसमर्पण कर देने को कहा, पर रानी ने उसे ठुकराते हुए रण क्षेत्र में मिलने का संदेश भेज दिया। रानी ने अंग्रेजों का डटकर सामना किया। दस दिन तक दोनों ओर से भयंकर युद्ध हुआ था और रानी की वीरता को देखकर अंग्रेज आश्चर्यचकित रह गए थे। कुछ समय पश्चात रानी की सेना का सामना स्मिथ की सेना से हुआ, परंतु इस बार अंग्रेज बड़ी सेना के साथ थे और रानी की सेना छोटी थी। रानी अपने दत्तक पुत्र को पीठ पर बांधकर अपने विश्वस्त अश्व बादल पर बैठकर किले के प्राचीर से कूद गईं और सकुशल कालपी पहुंच गईं। जब यूरोज ने कालपी को भी घेरा बंदी की तब रानी तात्या टोपे के साथ ग्वालियर निकल पड़ी। यहाँ 17 जून अठारह सौ अट्ठावन को उन्होंने ग्वालियर के किले पर अधिकार कर लिया, लेकिन अगले दिन 18 जून अठारह सौ अट्ठावन को ग्वालियर की लड़ाई में भी बुरी तरह घायल हुई। किसी तरह से बाबा रामदेश बाबा रामदास की कुटिया तक पहुंची और बाबा से बोली कि मेरी मृत देह अंग्रेजों के हाथों नहीं पड़नी चाहिए, और मुंह में उन्होंने गंगा जल डाला और हर हर महादेव कहते हुए प्राण त्याग दिए। मात्र 22 वर्ष 7 माह 19 नवंबर से अठा उन्नीस नवंबर 1835 से 18 जून अठारह सौ अंठावन की आयु, मात्र 22 वर्ष 7 माह की आयु में दुनिया छोड़कर जाने वाली इस वीरांगना का नाम भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के इतिहास में सबसे स्वर्णिम पन्ना है। तो दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। आशा करता हूँ आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.